दिपावली का त्योहार बेहद ही खास माना जाता है और ये त्योहार आपको महालक्षमी की पूजा करने होती है और मालक्षमी की पूजा आपको धन धाने से भरपूर कर देती है तो दिपावली की रात को बहुत सारे उपाई किये जाते हैं तो अगर आप कुछ उपाई कर तो आपको धन की प्राप्ति भी हो सकती है मेरे चैनल एस्टरो रिया शर्मा को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल से जल करें नमस्कार दोस्तों मैं रिया शर्मा आपका अपने स्वागत करती हूं और दिपावली का त्योहार आने वाला है और आगर आप धन की प्राप्ति चाते हैं आपके घर में धन ही धन बरसे तो आप एक बार इन उपायों को जरूर आजमाएं ऐसा करने से आपकी धन की समस्या और गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और आपको पैसे से रिलेटिट प्राप्लम कभी भी देखने को नहीं मिलेगी ये समझ लिजे कि आप अगर ये उपाय एक बार आजमा कर देखिए आपका पास इतना धन होगा कि आपसे संभाले नहीं संभलेगा सबसे पहले बात करते हैं अगर आप आए में वृद्धी चाते हैं तो दिपावली के दिन साबत उड़द दही और सिंधूर लेकर पीपल की जड़ में रखें और एक दीपक भी जलाएं इससे आपकी आए में वृद्धी हो जाएगी अगर आप जल्दी से जल्दी धनलाब चाते हैं आप बहुत जल्दी चाते हैं कि आपके पास पैसे आए तो दिवाली के शाम को किसी बर्गत के पेड़ की जड़ में गांट लगाएं और धनलाब मिलने के बाद इस गांट को खोल दें आपका ये उपाई 100% आप सफल साब रित होंगे और आपको धनलाब की प्राप्ति होगी अब बात करते हैं कि आप जो फिजूल खर्चे हो जाते हैं या घर में बरकत नहीं होती हैं तो आपको क्या करना है कि कुबेर यंत्र जो है वो अपनी तिजोरी में रखना है दिपावली वाले दिन अगर वो आप करें तो आपको कुबेर महाराज आपके घर में तिजोरी में धन की बरकत रखेंगे और आपके फिजूल खर्चे भी कम हो जाएंगे और अगर और वहीं आपको गन्ने की जड़ को लाल वस्त्रम में लपेट कर सिंदूर और लाल चंदर लगाएं इसे धन की तिजोरी में रख दें ऐसा करने से आपका धन की जो लक्षमी है वो आपकी तिजोरी में हमेशा बनी रहेगी महालक्षमी की पूजा के समय गोमती चक्र की पूजा थाली में रख कर देवी मा की पूजा में अवश्य से शामिल करने ऐसा करने से आपका धन भड़ेगा और जीवन में भी आपके सुक शांती बनी रहेगी दिपावली की रात को उल्लू की तस्वीर को तिजोरी पर लगाएं ऐसा करने से आपकी धन में बड़ोतरी होती है और अगर आप यह सारे उपाय करते हैं तो आप जरूर देखेंगे कि धन है धन की समस्या है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी आशा करते हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और भगवान आपकी हर मनो कामनाओं को पूरे करे आपका दिन आपका समय मंगल में हो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल एस्टोरिया शर्मा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाका सब्सक्राइब कर लीजे धन्यावाद